हलो दोस्तों तीन ऐसा डिसेर में आपको परसका बता रहा हूँ जो आप देखते ही दंग रहा जाओगे पहले मैं मोबाइल के लिए बता रहा हूँ मोबाइल को इसके उपर रखना है देड़ इंची इस्टा कपड़ा लेना है उसके बाद एक छोटा पीस लेना है और इसको इस तरह से शिलाय लगा देना है अब यहाँ पर एक दूसरा पट्टी लिया है और एक चैन को यह साइट में रख करके मैंने अटच किया है अब यहाँ से हम रिबन अटच करेंगे इसके उपर और यहाँ से भी इसको सिलाय लगा कर पैक कर देंगे अब यह वाला हिस्से को दूसरे साइट में रख करके इस तरह से सिलाय लगा रहा है यह सिलाय कंपेलिट करने के बाद अब इसको लब पर भी एक सिलाई लगाएंगे इस तरह से ये सिलाई लगाने के बाद अब हम पूरे पीस को इस तरह से फोल करेंगे अच्छे से और यहां से हम सिलाई लगाना स्टाइट करेंगे पूरे पीस में जब तक मैं सिलाई लगा रहा हूँ आप लोग हमारे चैनल मोईंट टेलर को सब्सक्राइब कर लेना और लाइक तो आप जब ही करना जब आपको आइडिया यह सब अच्छा लगाओ यसलिए कमपिलिट करने के बाद यहाँ से चैन के दरेशे हम इसको आपन करेंगे अच्छे से एरन लगाएंगे उसके बाद यहाँ पर देखें चैन को खोनने के बाद अब मुबाइल वगरे इसमें रख सकते है अब यह सैट में जो पाउकिट है इसमें आप पैसे रख सकते हैं और इसको इस तरह से पैक कर सकते है आइडिया कैसा लगा कॉमेंट करते वेच ले जाएए यह तो पहला ट्रीक है अब दूसरा जो मैं बताने वाला हूँ बहुत आसान है मैंने यहाँ पर तीन कफड़ा और एक फ़र्म का यूस किया है और इसका लेंट तो 10 सिंच और चोड़ाई इसका चैन जे और एक चैन की दौरत पड़ेगी जो इसको इसके उपर रख करके मैं इस तरह से सिलय लगाऊंगा यह सिलय कंपिलिट करने के बाद हम यहाँ पर एक लप पर भी सिलय लगाएंगे कुछ इस तरह से ये भी स्लेय कमपिलिट करने के बाद अब हम इसको इस तरह फोल करेंगे और यहां से भी हम इस तरह से एक स्लेय लगाएंगे अब उसके बाद यहां से जो मार्किंग दिखाए देरा इसी मार्किंग के उपर मैं कट कर लूगा दोनों साइट में और यहां से मैं साइट अटच करना इस्टाइट करूंगा यह एक साइट का हो गया और दूसरे साइट का भी सेम इसी तरह से आपको साइट अटच करना है अभी आपको ये जो दिखाई देरा इसको इस तरह से पकड़ना है और यहां से दोनों को मिला करके सिलाई लगा देना है सेंद दूसरे साइट में भी लगा दिये अब यहां से हम चेंद के दिरे से सीधा करेंगे तो इसका लोग दिखिए कुछ इस तरह से आ जाएगा इसके अंदर आप कुछ भी समान रख सकते हैं चलिए मैं अपेन करता हूँ और मैं बहुत सारा चोक्रेट रखा हूँ तो इसके अंदर रख दिया मैंने तो कैसा लगा? बच्चे खुश होंगे या नहीं जरूर बताए आप लोग कॉमेंट करके तीसरा परसर का डिज़न बहुत आसान और बहुत इक उफसूरत है उन्हें से कपड़ा के उपर मैंने तीन इंचे पर कट लगा दिया अब एक चैल रखा और दूसरे कपड़े के उपर से रख करके एक सिले इस तरह लगा दिया और इसको पलट करके इस तरह से मैंने फोल किया है अब यहां से जो मैंने कट लगा था उसको इसके उपर रख दिया मैंने और यहां से भी मैंने सिले लगा दिया अब धियान से देखना यहां पर इसको इस तरह से पलटना है और ये वाला जो कपड़ा था इसको इस तरह से रख करके यहाँ पर मैं सिर्फ चैन पर ही एक सिलय लगाया तो इसका जो है न एक pocket ready हो जाएगा अब दूसरा pocket हाँ कैसे रखेंगे वो आपको बताएंगे पहले मैं यहाँ पर ribbon लगा देता हूँ और एक chain फिर से हम इसके उपर रखेंगे और एक सिलय लगाना state करेंगे कुछ इस तरह से यह सिलय कंपिलिट करने के बाद अब यह वाला हिस्सा इसको इस तरह से उठा करके भी यहाँ पर हम सिलय लगाएंगे अब पूरे को हम साइट एटेज करेंगे इस तरह से दोनों साइट करने के बाद हम एरन अच्छे तरह से लगा देंगे तो इसका फिनेशिंग कुछ इस तरह से आ जाएगा अब उपर वाले में आप कुछ भी समन रख करके पैसे वगर भी रख सकते हैं और बीच वाले में आप मोबाइल रख सकते हैं इन तीनों में से सबसे अच्छा कौन सा आइडिया लगा एक मरता प्यारा सा कॉमेंड कर देजे और वीडियोस को शेर कर दे ताके दोसों को भी मालूम हो जाए देखते हैं कितने मेंबर सा कॉमेंड करते हैं